Good morning to all of you, this is Vivek Kumar and welcome back to our YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग UPSSSC के जितने भी हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, अब हम लोग हिस्ट्री को तीन पार्ट्स में कवर करेंगे। पहला है आप लोग का जो एंशिएंट हिस्ट्री है, यानी कि प्राचीन हिस्ट्री है, प्राचीन मध्यकालीन हिस्ट्री। सेकेंड नंबर पर आएगा मिडिवियल हिस्ट्री, यानी कि मध्यकालीन हिस्ट्री। थर्ड नंबर पर आएगा आपका, आपका आएगा मॉडर्न हिस्ट्री। तो हम लोग तीन पार्ट में हिस्ट्री के पूरे टॉपिक्स को क्लियर कर देंगे, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा। इस एक वीडियो देखने के बाद आपको सारे हिस्ट्री के सारे डाउट्स लगभग क्लियर हो जाएंगे और सारे के सारे आपके जो एग्जाम में हिस्ट्री के क्वेश्चन आपके दस मार्क्स के आएंगे UPSSSC के एग्जाम में, तो ये सारे दस मार्क्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वैल्यूबल है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा। ये घटना चक्र है UPSSSC के, इसी से सारे क्वेश्चंस आने वाले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम करेंगे, हम लोग करेंगे प्राचीन इतिहास, यानी कि जो इतिहास की जो शुरुआत हुई थी भारत में हमारे हड़प्पा सभ्यता यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता से हुई थी। तो हम स्टार्ट करते हैं, वीडियो पे आप बने रहिएगा, हम लोग वीडियो को पूरा कंप्लीटली हम लोग फिनिश कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप, आप लोग को यदि ये वाली मैगजीन चाहिए या फिर ये वाली घटना चक्र चाहिए तो आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे या फिर व्हाट्सएप पे आप लोग हमें मैसेज करके आप लोग को ये घटना चक्र दे दी जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखेंगे ये फ्रंट पेज आप लोग का सिलेबस दिख रहा होगा कि क्या-क्या आप लोग के एग्जाम में, आपके UPSSSC के एग्जाम में आएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देखिएगा, ये पैट की किताब है, प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसका फुल फॉर्म होता है UPSSSC, यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा ये एग्जाम है। आपको पता है आपका एग्जाम 24 अगस्त को है। तो आप लोग देखिए, आप लोग का सारा डाउट्स लगभग क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट जो हेडिंग है आपका सिंधु घाटी की सभ्यता है। इस वाले वीडियो में हम लोग स्टार्टिंग से लेके हम लोग जितने भी प्राचीन इतिहास है यानी कि राजपूत काल तक के पार्ट्स को ख़त्म कर देंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा आप लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला हेडिंग आप लोग देख सकते हो कि सिंधु घाटी की सभ्यता। बेसिकली सिंधु घाटी की सभ्यता भारत की सबसे प्राचीनतम सभ्यता है और सिंधु घाटी की सभ्यता का जो उल्लेख मिलता है ये चार्ल्स मैसेल की किताब है, एक पत्रिका नैरेटिव ऑफ जर्नी में इसका उल्लेख मिलता है। आप लोग को ये ध्यान में दिख रहा होगा कि जो पहला जो पॉइंट है, पशुपालन का जो प्रारंभ हुआ था वो सिंधु घाटी के ही सभ्यता में हुआ था, यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता में पशुपालन का, पशुपालन सबसे पहले स्टार्ट हुआ था। आप लोग को मैं सारे पॉइंट्स आप लोग को नहीं बताऊंगा क्योंकि जो मेन पॉइंट होंगे जो आपके एग्जाम्स में आएंगे उसी पॉइंट्स को हम लोग क्लियर करेंगे। पशुपालन के जो साक्ष्य है वो आदमगढ़ में मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो आदमगढ़ है वो कौन से स्टेट में है, ये मध्य प्रदेश में है। और जो बागोड़ है वो भीलवाड़ा राजस्थान से प्राप्त हुए थे पशुपालन के साक्ष्य। और आपको मेन मेन पॉइंट आपको देखना होगा, नर्मदा क्षेत्र में यह वाली जो सिंधु घाटी की सभ्यता सबसे पहले उन्नीस सौ बिरासी में खोजी गई थी। और आपको मेन पॉइंट में आ जाता है आप लोग का, आप लोग सीधा आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको मेन मेन पॉइंट आप लोग को याद करना होगा क्योंकि एग्जाम्स में अभी आपके पास बहुत ही कम टाइम है और उस कम टाइम्स में आपको मैक्सिमम अपना आउटपुट देना होगा। आप लोग देख सकते हो कि हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। तो इसका खोज किसने किया था, दयाराम साहनी ने किया था। आप लोग को ये दिख रहा होगा, वो जो पॉइंट आप लोग को ना दिखे आप लोग अप, अपना क्लियर कर सकते हो। हड़प्पा सभ्यता का प्राचीनतम प्राचीनतम सभ्यता है सिंधु घाटी का और इसका खोज सन 1921 में दयाराम साहनी ने किया था। मोहनजोदड़ो जो कि आपको पता है पाकिस्तान में, अभी हड़प्पा भी पाकिस्तान में, रखालदास बनर्जी ने, आर के बनर्जी ने इसका खोज किया था 1992 में इसकी खुदाई की करवाई थी। रोपड़ जो कि आपको पता है पंजाब में है रोपड़, यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खुदाई करवाई थी 1953 में। लोथल जो कि रंगनाथ राव, लोथल की खोज किसने की थी? रंगनाथ राव, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, कब की थी? 1954 में। और आप लोग को और भी आप लोग को देखना होगा, साथ ही साथ आप लोग ये देखें कि कालीबंगन, कालीबंगन जो आपको पता है बहुत ही प्रसिद्ध है, जो कि राजस्थान में है, जिसकी खोज की थी बीबी लाल ने 1961 में। रंगपुर सारा आपको याद नहीं करना होगा, मेन मेन स्टार्टिंग याद कर लीजिए। रंगपुर याद कर लीजिए, चन्हुदड़ो याद कर लीजिए पाकिस्तान में है, सुरकोटडा ये गुजरात में है, बनावली इसका याद कर लीजिए आर सी विष्ट ने किया था 1974 में, बनावली हरियाणा में है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में आ जाता है। बनावली से ही क्या मिले थे, जो हल के साक्ष्य मिले थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार हुआ है, हल के साक्ष्य हड़प्पा सभ्यता में कहाँ से मिले थे? वो मिले थे बनावली हरियाणा से। आलमगीरपुर याद कर लीजिए, ये वेरी इंपॉर्टेंट है आलमगीरपुर, क्योंकि यूपी में है आलमगीरपुर और यूपी का एग्जाम है तो ये आ सकता है। यज्ञदत्त शर्मा ने इसका स्टार्टिंग में खोज किया था, खोज करता था ये यज्ञदत्त शर्मा, और 1958 में इनका खोज किया गया था। कोट दीजी पाकिस्तान में है, मांडा या याद कर लीजिए कश्मीर में है, धोलावीरा भी तो यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल कर गया, 1940 में इसका खोज किया गया था। जेपी जोशी ने धोलावीरा का 1967 में इसका खोज किया। और ये याद कर लीजिए हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल राखी गढ़ी है। कौन सा स्थल है? राखी गढ़ी। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि हरियाणा में स्थित है और इसका खोज किया था सूरज भान ने 1969 में। ये टेबल में से आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हड़प्पा के स्थल है इनको आपको याद जरूर करना होगा, क्योंकि यहाँ से एग्जाम्स काफ़ी 100% क्वेश्चन है। ये हड़प्पा से क्वेश्चन एक मार्क्स का जरूर आएगा। और आप लोग को मेन मेन पॉइंट में बताता हूँ, आप लोग स्क्रॉल कीजिए। और ये एग्जाम में आ जाता है कि हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे है। हड़प्पा जो किनारे है रावी नदी के किनारे। बच्चे सिंधु घाटी की सभ्यता पढ़े होते हैं और बच्चे सीधा टिक कर देते हैं सिंधु नदी, तो गलत हो जाएगा आपका। हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, ये याद रखना। जो रोपड़ जो पंजाब में है ये आपका सतलज नदी के किनारे है, कालीबंगन जो आपका राजस्थान में है ये आपका घग्गर नदी के किनारे है, लोथल जो कि आपका गुजरात में है ये भोगवा नदी के किनारे, सुत, सुत का, सुत का गेंडोर ये जो आपका गुजरात में है ये आपका दासत नदी के किनारे। मेन नहीं है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूंगा। रंगपुर आप याद कर लीजिए, भादर आप चन्हुदड़ो याद कर लीजिए, सिंधु बनावली याद कर लीजिए, सरस्वती नदी के किनारे, मांडा याद कर लीजिए, चिनाब नदी के किनारे है, राखी गढ़ी याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है राखी गढ़ी, क्योंकि सबसे बड़ा स्थल राखी गढ़ी है हड़प्पा सभ्यता का, जो कि घग्गर नदी के किनारे है। अब देखते हैं सिंधु घाटी की जो सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता इसलिए थी क्योंकि यहाँ के जो सड़कें थी चौड़ी थी, यहाँ के जो दो भाग थे दुर्ग और निचला शहर में सिंधु घाटी की सभ्यता को बांट दिया गया था, इसलिए इसे सिंधु घाटी की सभ्यता को नगरीय सभ्यता कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता में आप लोग को ये याद रखना होगा कि लो, जो लोहे की है यानी कि आयरन की खोज यहाँ पे अभी तक नहीं हो पाई थी। ये कांस्य युगीन सभ्यता बोला जाता है, यानी कि तांबा और कांस्य की यहाँ पे खोज हुई थी, सोना चांदी की भी खोज उतनी ज़्यादा नहीं हुई थी। आप लोग को ये भी याद रखना होगा। चलिए अब स्क्रॉल करते हैं, मेन मेन पॉइंट पे हम लोग करेंगे। हड़प्पा संस्कृति में मुहरों, टेरकोटडा कलाकृतियों में गाय का चित्रण नहीं मिला था।
यहाँ पे हाथी, गैंडा, बाघ, हिरन, भेड़, इन सब के चित्र मिलते हैं। और आपको ये याद रखना होगा मेन मेन राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी, घग्गर नदी जैसा कि आपको बताया था मैंने, घग्गर नदी के पास ही आपका राखी गढ़ी पड़ता है। यहाँ पे जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले थे, ये हंड्रेड परसेंट याद कर लीजिए, कालीबंगन से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले थे। और हरियाणा से आपको पता है जो खेत, जो हरियाणा की मिट्टी के हल के साक्ष्य मिले थे हरियाणा से। और हड़प्पा जो सभ्यता है कांस्य युगीन सभ्यता है, यहाँ के लोग लोहे से परिचित नहीं थे। जो राखी गढ़ी जो है हरियाणा के हिसार जिले में, ये ये कौन से नदी के किनारे थी? घग्गर नदी के किनारे थी। ये आपको याद करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। तो चलिए हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। हड़प्पा सभ्यता को जल्दी से ख़त्म करेगा। राखी गढ़ी की खोज अभी मैंने बताया आपको सूरज भान ने की थी, 1969 में राखी गढ़ी की खोज की गई थी। अब आपको ये याद रखना है मोहनजोदड़ो तथा चन्हुदड़ो दोनों ही पाकिस्तान में है, सिंध प्रांत में है, और दोनों ही सुरकोट, बात करते हैं रंगपुर, रंगपुर जो है गुजरात के सौराष्ट्र में है। कहाँ पर है? गुजरात के सौराष्ट्र में है। और मेन मेन पॉइंट पे आ जाते हैं। और ये आपको याद रखना है कि जो सिंधु घाटी के जो लोग थे ये पशुपति शिव की पूजा करते थे। और ये भी पूछ देता है जो सिंधु घाटी सभ्यता है कौन से तीन देशों में फैली हुई है, ये एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा आता है। ये तीन देशों में फैली है, एक अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में और भारत में ये सभ्यता फैली हुई है। और ये एग्जाम में आपको याद रखना है कुछ प्रमुख स्थल जो अफगानिस्तान के सोतुगई है, पाकिस्तान में पंजाब है, सिंध है, चन्हुदड़ो है, कोट दीजी है, सुरकोटडा है, सुरकोटडोर है, डाबरकोट है, बालाकोट है, ये सारे के सारे पाकिस्तान में है। और भारत के जो प्रमुख स्थल है पंजाब में रोपड़ है, जम्मू कश्मीर में मांडा है, हरियाणा में बनावली है, राखीगढ़ी है, भारत का सबसे बड़ा नगर भी राखीगढ़ी है। राजस्थान में कालीबंगन है जहाँ पे जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। और यूपी में आलमगीर है, महाराष्ट्र में दाइमाबाद है, गुजरात में लोथल है, धोलावीरा। और ये एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा पूछता है कि धोलावीरा ही एक ऐसा प्रांत है, ऐसा हड़प्पा सभ्यता का स्थल है जो तीन खंडों में विभाजित है। तो ये एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। और आपको यहाँ पे ये याद रखना होगा कि नगरीय सभ्यता थी ये, और ये थोड़ा याद कर लीजिए, यहाँ के लोग पशुपति शिव की पूजा करते थे, शिव जी की पूजा करते थे यहाँ के लोग। और यहाँ पे योगी के सिर पर एक त्रिशूल जैसा आभूषण है, यहाँ पे योगी का भी पूजा किया जाता था, यहाँ पे प्रकृति की पूजा करते थे ये लोग काफ़ी ज़्यादा। और आपको रखालदास बनर्जी ने 1922 में हड़प्पा सभ्यता की और मोहनजोदड़ो की खोज की थी। सर्वप्रथम तांबा का धातु का उपयोग इसी सभ्यता में किया गया था। मोहनजोदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान के लड़काना जिले में स्थित है। ये एग्जाम्स में आ सकता है कि जो मोहनजोदड़ो है वर्तमान में कौन से जिले में है, ये आपके पाकिस्तान के लड़काना जिले में मोहनजोदड़ो है। मोहनजोदड़ो से कुबड़ वाले बैल मिले थे। कौन से बैल मिले थे मोहनजोदड़ो से? कुबड़ वाले बैलों का यहाँ पे खोज किया गया था। और सिंधु घाटी की मोहरों पर सर्वाधिक अंकन एक श्रृंगी बैलों वाले कुबड़ वाले बैल का है। तो सिंधु घाटी की सभ्यता में जो सबसे ज़्यादा बैल प्राप्त हुए हैं, कुबड़ वाले बैल यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ओर हम मूव करते हैं।
और शायद हम स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाते हैं अब, ठीक है। अच्छा, ये याद कर लीजिए, जो सिंधु घाटी की जो सभ्यता है, यहाँ पे जो इस सभ्यता की लिपि को आज तक पढ़ा नहीं जा सका, इसके जो लिपि है इसको आज तक कभी भी पढ़ा नहीं जा सका। और यहाँ के इसके जो लिपि थे, सिंधु घाटी की जो सभ्यता की लिपि थे, दाएं से बाएं लिखे जाते थे। जैसा कि हम लोग बाएं से दाएं लिखते हैं, लेकिन सिंधु घाटी की जो लिपि था इसको आज तक पढ़ा नहीं जा सका। ये चित्रात्मक लिपि थी और यहाँ पर जो दाएं से बाएं इनको लिखा जाता था। ये एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा पूछता है। यहाँ की लिखी लिपि की ये प्रणाली थी। यहाँ के लोग मातृदेवी की पूजा करते थे, पशुपतिनाथ की पूजा करते थे, वृक्षों एवं प्रकृति की पूजा करते थे यहाँ के लोग। अच्छा, ये याद कर लीजिए, जो तांबा है सबसे ज़्यादा खेतरी से पाया जाता है। तांबा सबसे ज़्यादा कहाँ से पाया जाता है? खेतरी से पाया जाता है। और आपको थोड़ा बहुत ये याद रखना है, तांबा सबसे ज़्यादा खेतरी से पाया जाता है। तो चलिए, हमने यहाँ से हम लोग हड़प्पा सभ्यता के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोगों ने कवर अप कर लिया। तो चलिए आप लोग हम जो हमारा सेकंड हेडिंग है हिस्ट्री का, वैदिक सभ्यता। आप लोग को पता है कि जो वैदिक सभ्यता है 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व तक घटित हुई थी। यह वैदिक सभ्यता दो भागों में विभाजित है। एक तो है, पहला है पूर्व उत्तर वैदिक काल, दूसरा है उत्तर वैदिक काल। तो यहाँ पे वेद का अर्थ क्या होता है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, वेद का अर्थ होता है श्रेष्ठ, जो कि सर्वश्रेष्ठ है। और वेद लगभग चार प्रकार के मेन मेन पॉइंट आपको बताऊंगा जो आपको याद रखने हैं। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अर्थवेद। जो शुरुआत के तीन वेद है इसे त्रयी बोला जाता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को त्रयी बोला जाता है। तो सबसे पुराना जो वेद है वो ऋग्वेद है। और ऋग्वेद में टोटल कितने मंडल है ये याद कर लीजिए, दस मंडल है। ये कितने हंड्रेड परसेंट एग्जाम्स में काफ़ी क्वेश्चन पूछता है, दस मंडल है। और कितने सूक्त मंत्र है इसमें, वन जीरो टू एट, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त मंत्र ऋग्वेद में है। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे टोटल ऋग्वेद में ईश्वर महिमा, यजुर्वेद में कर्मकांड और सामवेद में संगीतों के बारे में बताया गया है। ये आपको याद रखना है, सामवेद में संगीतों के बारे में बताया गया है। ऋग्वेद में कुल एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त मंत्र है। ऋग्वेद में दस मंडल है और दूसरे एवं सातवां, जो दूसरा और सातवां मंडल है सबसे प्राचीन है, ये भी याद रखना है। ऋग्वेद की सबसे प्राचीन मंडल कौन सी है? दूसरा और सातवां। सबसे नवीनतम मंडल कौन सा है, जो सबसे नया है, वो पहला और दसवां मंडल। आपको ये भी याद रखना है कि दसवें मंडल में वर्ण व्यवस्था के बारे में बताया गया। आपको सबसे पहले पता होगा जो ऋग्वेद के अनुसार ब्राह्मणीय वर्ण व्यवस्था, फिर ब्राह्मण के बाद क्षत्रिय, क्षत्रिय के बाद आपका जो आपका है शूद्र, क्षत्रिय के बाद आपका आता है वैश्य आता है, वैश्य के बाद आपका आता है शूद्र आता है। तो ब्राह्मण सबसे उच्च वर्ण व्यवस्था माना जाता है। इसके बाद जो आपका आता है क्षत्रिय, क्षत्रिय के बाद आता है वर्ण, वर्ण के बाद आता है आपका शूद्र वर्ण व्यवस्था। और आपको ये याद रखना है कि अर्थवेद जो अंतिम है, अर्थवेद में किसके बारे में बताया गया है? जादू टोना यानी कि वशीकरण के बारे में अर्थवेद में बताया गया है। अर्थवेद को बेसिकली अंतिम वेद माना जाता है। और यहाँ पे करीबन कितने मंत्रों का उल्लेख किया गया? 1200 मंत्रों का अर्थवेद में उल्लेख किया गया है। यजुर्वेद में बेसिकली दो भाग है, शुक्ल यजुर्वेद जो गद्य पद में है, जो पद में है यानी कि कविता वाले पद में है, और जो कृष्ण यजुर्वेद है जो कि पद और गद्य दोनों में है। तो ये बेसिकली बेसिक बेसिक सी चीज़ें, यहाँ से क्वेश्चंस ना के बराबर ही आएंगे। बेसिकली मेन क्वेश्चन यही आएगा, ऋग्वेद में कितने मंडल है? दस मंडल है, एक हज़ार अट्ठाईस यहाँ पे सूक्त मंत्र है। और यहाँ पे जो नवीनतम मंडल है यहाँ पे पहले और दसवां मंडल है। और ये क्वेश्चन आपको याद जरूर करना होगा। जो तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र के बारे में बताया गया, ऋग्वेद में जो आपको पता है गायत्री मंत्र है, उस गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में किया गया, ये भी आपको याद रखना होगा। तो चलिए हम मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। सिंधु नदी का ऋग्वैदिक काल में सर्वाधिक महत्व था। ऋग्वेद में किस नदी को सबसे महत्वपूर्ण माना गया? सिंधु नदी को माना गया सबसे महत्वपूर्ण। सरस्वती ऋग्वेद आर्यों की सर्वाधिक पवित्र नदी थी। आपको मेन मेन पॉइंट आप लोग को याद करते चलिए। अच्छा, ये मत टेबल याद कीजिए, मैं जो बता रहा हूँ वही याद कीजिए, वही एग्जाम्स में आपके आएंगे। और देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं जो ये एग्जाम्स में आता है कि जो जातक कथा है ये कौन से धर्म से संबंधित है। जातक जो है बुद्ध धर्म से संबंधित है। आप लोग देख सकते हो जातक कथाएं कौन से धर्म से संबंधित है? बुद्ध धर्म से संबंधित है। प्रथम क्रम में निशाका, दूसरे क्रम में स्वर्ण और तीसरे क्रम में मशाका के बारे में जातक कथाओं में बताया गया है। और ये आपको याद रखना है कि बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है। तो आर्यों के बारे में किस किस शख्स ने लिखा है, तो वो शख्स कौन है? बाल गंगाधर तिलक। आपको याद रखना है गोत्र का सर्वप्रथम उल्लेख, ये एग्जाम्स में आता है। गोत्र सबसे पहले जो आपको पता है गोत्र होता है, विवाह के नियम होते हैं, गोत्र का सबसे पहले उल्लेख किस में बताया गया? ये आपका ऋग्वेद में बताया गया। ये एग्जाम्स में आता है दशराज युद्ध, जो आपको पता है दशराज युद्ध का उल्लेख सातवें मंडल में बताया गया। टोटल आपको चार मंडल याद रखने ही, तीन मंडल याद रखने ही होंगे, चार मंडल सॉरी तृतीय मंडल में बताया गया गायत्री मंत्र के बारे में, सातवें मंडल में बताया गया दशराज युद्ध के बारे में, नवें मंडल में बताया गया सोम के बारे में, और दसवें मंडल में बताया गया वर्ण व्यवस्था के बारे में। तो चलिए यहाँ से हमारा लगभग लगभग खत्म होने वाला ये वाला हेडिंग में ऋग्वेद में, ऋग्वेद में यहाँ पे बेसिकली आपको जो से तादात्म्य स्थापित किया गया है। आपको यहाँ पे मेन मेन चीज़ याद करना है। अच्छा, ऋग्वेद में इंद्र सबसे प्रमुख देवता के रूप में माना गया है। इंद्र जो देवता है सबसे ज़्यादा प्रमुख देवता माना गया है। और यहाँ पे इसमें करीबन 250 श्लोक है। इंद्र के बारे में ऋग्वेद में कितना श्लोक बताया गया? 200। और दूसरे जो सबसे महत्वपूर्ण देवता देवता है अग्नि देवता को सबसे महत्वपूर्ण माना गया है ऋग्वेद में। इसमें करीबन आपके 200 श्लोक मिलते हैं अग्नि देवता से प्रमुख। और गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिला गया। इस चीज़ को आपको याद करना ही होगा। गायत्री मंत्र का जो उल्लेख है ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिला गया है। और लगभग पुराणों की संख्या ऋग्वेद में कितनी थी? अठारह पुराण थे। और ये आपको कुछ याद करना होगा। और सिंपली आप लोग जैसे नीचे जाओगे ऋग्वेद की लिपि पूछ देता है, ऋग्वेद कौन से लिपि में लिखा गया था, ये ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था ऋग्वेद। अब यहाँ से हमने ऋग्वेद वाला वैदिक काल सभ्यता बेसिकली पूरा कर लिया। वैदिक काल सभ्यता में आपको ज़्यादा नहीं याद करना है, मैं पहले ही कह रहा हूँ। काफ़ी टिपिकल, काफ़ी छोटे से एक मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। कितने वेद हैं, सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है, कितने पुराण हैं, कितने मंत्र है, कितने सूक्त मंत्र है, कौन से मंडल में क्या है, और बेसिकली ऋग्वेद को सबसे प्राचीनतम वेद भी बताया गया है। तो यहाँ से बेसिक बेसिक से छोटे छोटे से क्वेश्चंस जिस पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वही क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सात से छः दिनों में इतना ही पढ़ा जा सकता है जो आपको एक रो स्कोर यानी कि 80 स्कोर 80 मार्क्स तक आप लोग सेफली ला सको। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है बौद्ध धर्म। आप लोग आओगे बौद्ध धर्म के ऊपर में, जैसा कि आपको पता होगा कि बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध इसके संस्थापक माने जाते हैं। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी के कपिल वस्तु के निकट इसका जन्म होता है। कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। 563 बीसी यानी कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व इनका जन्म हुआ। तो इनके पिता का नाम था शुद्धो, शुद्धोधन इनके पिता का नाम था, जो कि शाक्य वंश से थे। जो इनकी माता जो थी ये कोलीय वंश से थी और इनकी माता का नाम था महामाया। ये इनकी प्रथम माता थी। इनकी दूसरी माता सौतेली माँ थी। इनकी माँ का नाम था प्रजापति गौतमी। ये बाद में बौद्ध वंश की प्रथम महिला शिष्य बनती है। गौतम बुद्ध की प्रथम महिला शिष्य कौन बनती है? प्रजापति गौतमी। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था। इनके पुत्र का नाम आपको याद रखना होगा राहुल था इनका पुत्र का नाम। और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ये भी आपको याद रखना होगा। बुद्ध जब उनको कहा गया, जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति 35 वर्ष की उम्र में हुई थी। ये भी आपको याद रखना है कि 29 वर्ष की उम्र में उन्होंने गृह त्याग कर दिया, घर को उन्होंने अपना क्या कर दिया था, त्याग कर दिया था, त्याग कर दिया था। और इसी को बोला गया महाभिनिष, महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा से दी गई। ये याद रखना है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, कि जो कि आपका उत्तर प्रदेश में है। और सारनाथ को क्या बोला जाता है, धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। यहाँ पे सारनाथ में चार सिंह वाले स्तंभ भी है जो अशोक के स्तंभ से विख्यात है। ये आपको याद रखना होगा बौद्ध धर्म के बारे में। आपको याद रखना होगा कि बौद्ध धर्म में जो बौद्ध धर्म ने यानी कि चार सौ तिरासी बीसी में उन्होंने क्या कर दिया था, अपने शरीर को त्याग कर दिया था। और इन्होंने 80 वर्ष की उम्र में इन्होंने अपना शरीर त्याग दिया, जो कि कुशीनगर में इन्होंने अपना शरीर को त्याग दिया था। तो इन्हें निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई थी, ये एग्जाम में आता है। निर्वाण की प्राप्ति हुई थी इन्हें कुशीनगर में हुई थी। निर्वाण का अर्थ होता है शरीर को त्याग देना, बौद्ध धर्म में इन्हें निर्वाण कहा जाता है। अच्छा, छः वर्षों की कठिन पश-, कठिन साधना के पश्चात 35 वर्ष के उम्र में उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति। ज्ञान की प्राप्ति के बाद ही ये बुद्ध कहलाए। इससे पहले इनका नाम सिद्धार्थ कहा जाता था इनको, ठीक है। बौद्ध के सबसे ज़्यादा अधिक शिष्य अधिक शिष्य कौशल राज्य में हुए थे। कौन से राज्य में हुए थे? कौशल में। और आपको ये याद रखना होगा कि बौद्ध के प्रथम शिष्य के नाम से विख्यात आनंद थे। आनंद इनका प्रिय शिष्य था और इन्हीं इन्हीं को इनका प्रथम शिष्य कहा जाता है। ये आपको याद रखना होगा। बौद्ध संगीति टोटल कुल चार बौद्ध संगीति हुई थी। प्रथम जो बौद्ध संगीति हुई थी आजात शत्रु के शासनकाल में हुई थी, जो कि आपके ये आप जो कि आपको हुई थी बौद्ध संगीति के आ, बौद्ध संगीति में राजगृह में हुई थी। प्रथम जो आपका बौद्ध संगीति हुआ था कहाँ हुआ था? राजगृह, आजात शत्रु के शासन काल में। आजात शत्रु जो है, आजात शत्रु बौद्ध के समकालीन शासक थे, यानी कि बौद्ध के बाद के शासक कौन थे? आजात शत्रु थे। द्वितीय बौद्ध संगति आपको याद करना है कालाशोक, जो कि शिशुनाग वंश। कालाशोक कौन से वंश के शासक है? शिशुनाग वंश। बुद्ध की मृत्यु के लगभग सौ साल बाद वैशाली में हुआ था। आपको बस ये याद करना है कि दूसरा बौद्ध संगति कहाँ हुआ था? वैशाली में हुआ था। किसके शासनकाल में हुआ था? कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। प्रथम बौद्ध संगति आपके जो शासनकाल में हुआ था आजात शत्रु के शासनकाल में, और कहाँ पर हुआ था? ये आपका राजगृह में हुआ था। ये थर्ड में सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपका थर्ड है। थर्ड जो बौद्ध संगति हुआ था सम्राट अशोक के शासनकाल में हुआ था, जो कि मौर्य वंश के सबसे महत्वपूर्ण सबसे शक्तिशाली शासक के नाम से सम्राट अशोक को कहा जाता है, जो कि कहाँ हुआ था? बौद्ध संगति पाटलिपुत्र में हुआ था। और इनके जो संगीत के अध्यक्ष थे, कई बार ये आ जाता है मोगलीपुत्र, मोगलीपुत्र से बौद्ध धर्म के तीसरे संगीत के अध्यक्ष थे। चौथा जो आपका बौद्ध संगीत हुआ था कुंडलवन कश्मीर में हुआ था, जब उस समय शासन थे अश्वघोष। उस समय जो सॉरी उस समय जो राजा थे वो कौन थे? अश्वघोष थे, इनके अध्यक्षता थे। और इनके जो शासनकाल थे, शासनकाल में कौन थे? कनिष्क, जो कि कुषाण वंश के प्रथम शासक थे। आपको ये टेबल में भी आप लोग को दे रखा होगा कि बौद्ध जो प्रथम बौद्ध सभा हुई थी, चार बौद्ध सभा हुई थी, आपको याद करना होगा। प्रथम बौद्ध सभा हुई थी, शासनकाल में थे अजातशत्रु राजा थे उस समय राजा शत्रु। द्वितीय बौद्ध सभा कालाशोक के शासनकाल में हुई थी, जो कि वैशाली में हुई थी। तृतीय बौद्ध सभा अशोक के शासनकाल में हुई थी, जो कि पाटलिपुत्र में हुई थी। चौथा बौद्ध सभा जो कि कनिष्क शासनकाल में हुई थी, जो कि कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। और आपको याद रखना है कि बौद्ध ने बताया था कि संसार में क्या है, दुख है। संसार में यदि किसी को भी रहना है तो यहाँ पर दुख ही दुख है, दुख समुदाय है और दुख निरोध है, यानी कि दुखी मोह दुखी यहाँ पे संसार में पाया जाता है। यदि आपको मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो आपको कहीं ना कहीं आपको संन्यास का मार्ग अपनाना होगा। ये आपको थोड़ा बहुत याद रखना है। और आपको ये याद रखना है कि बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म के जन्म को, जब गौतम बुद्ध जी के जन्म था उनको कमल से दर्शाया जाता है, कमल व सांड से। गृह त्याग को जब गौतम बुद्ध जी ने अपने घर को उनतीस वर्ष की उम्र में त्याग किया था, इनके घोड़े से इनको दर्शाया जाता है। ज्ञान को मान, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पीपल के पेड़ के वृक्ष के नीचे, जो कि बोध गया में स्थित है बिहार में, वहाँ पर हुई थी। निर्वाण की प्राप्ति इनको पदचिन्ह में दर्शाया जाता है और मृत्यु स्तूप कहा जाता है। जो गौतम जा बुद्ध के जो अंत के जो अवशेष है, मृत्यु के अवशेष है, टीले हैं, उनको स्तूप से कह के पुकारा जाता है। ये आपको याद रखना है। अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पे, ये आपको एग्जाम में मैंने अभी बताया था, गौतम बुद्ध का जो प्रिय और प्रथम शिष्य था वो आनंद था। इन्हीं के कहने पे स्त्रियों को बौद्ध धर्म में शामिल होने की अनुमति दी गई, जो कि प्रथम स्त्री थी यह कि महाप्रजापति गौतमी, जो कि गौतम बुद्ध की माँ थी। ये आपको याद रखना है। त्रिपिटक, त्रिपिटक का जो एक सम, जो त्रिपिटक तीन पिटारों वाला ग्रंथ है, जो कि गौतम बुद्ध के ग्रंथों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। त्रिपिटक के तीन भाग है आपके, विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक। विनय पिटक में नियमों के बारे में बताया गया, संघ संबंधी जो संघ थे गौतम बुद्ध के संघ संबंधी नियमों को विनय पिटक में बताया गया। दूसरा, उसके बाद सूत पिटक में उनके शिक्षाओं का वर्णन है और अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांतों का वर्णन है। थेरी गाथा क्या है? थेरी क्या है? महिलाएं, ऐसी महिलाएं जो गौतम बुद्ध के धर्मों को अपना लेती है, इसे थेरी कहा जाता है। ये आपको याद रखना है कि सांची का स्तूप और भरहतु का स्तूप मौर्य साम्राज्य सम्राट अशोक के शासनकाल में हुआ, जो कि सांची का स्तूप अभी आपको पता होगा यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत की सूची में ले लिया गया है। अमरावती का स्तूप सातवाहन शासक के समय में हुआ था। आपको पता होगा सातवाहन शासक क्या होते थे, मातृसत्तात्मक होते थे, लेकिन राजा के समय वो पितृसत्तात्मक रहते थे। सातवाहनों ने अपनी राजधानी अमरावती बनाई थी, ये आपको याद रखना होगा। बेसिकली बेसिक छोटा छोटा चीज़ है। अच्छा, ये याद कई बार एग्जाम में आता है। एशिया ऑफ लाइट नामक जो किताब है, एशिया ऑफ लाइट गौतम बुद्ध को कहा जाता है, यानी कि, और इस पुस्तक को जो लिखा था एडविन अर्नोल्ड ने लिखा था। ये एग्जाम में आता है। एशिया ऑफ लाइट के जो रचयिता थे एडविन अर्नोल्ड थे, और ये लंदन में सबसे पहले लिखा गया था, लाइट ऑफ एशिया। हम बात करते हैं बेसिकली छोटा थोड़ा बहुत और चीज़ें कुषाण शासक के बारे में आपको बता दूं। कुषाण शासक जो होते थे ये इन्हीं के समय में स्वर्ण मुद्राएं सबसे प्रथम सर्वप्रथम आई थी। कुषाण शासक में सबसे शक्तिशाली शासक थे ये आपके थे कनिष्क शासक थे। ये आपको थोड़ा बहुत याद रखना होगा। कनिष्क के दरबार में अश्वघोष थे और चरक थे। ये एग्जाम में आ जाता है कि चरक कौन थे। चरक जो थे आपके ये, ये आपके आयुर्वेद के रचयिता थे चरक, ये आपको याद रखना। अब बात करते हैं हम जैन धर्म के बारे में। जो जैन धर्म है बेसिकली जैन धर्म का जो प्रथम संस्थापक है, प्रथम तीर्थकर है, वो थे ऋषभदेव। इसे बोला जाता है आदिनाथ। इनका दूसरा नाम क्या है? आदिनाथ। आप लोग को पीडीएफ में सब चीज़ दिख रहा होगा। और पार्श्वनाथ इनके तेईसवें तीर्थकार थे और अंतिम तीर्थकार जो थे वो महावीर स्वामी थे। ये आपको याद रखना है। कई बार पूछ देता है बौद्ध धर्म के अंतिम तीर्थकार कौन थे, ये थे महावीर स्वामी। और तेईसवें तीर्थकार कौन थे? पार्श्वनाथ थे। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में हुआ था महापार्श्वनाथ का जन्म। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था कुंडलपुर वैशाली के पास हुआ था, जो कि बिहार में आपका वैशाली है। कुंडग्राम या कुंडलपुर वैशाली में इनका जन्म हुआ था, 599 ईस्वी में हुआ था। और जो जैन धर्म को चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था बाद में। महावीर की जो माता थी उनका माता का नाम त्रिशला था। इनकी माँ का क्या नाम था? त्रिशला। आपको बेसिक बेसिक चीज़ें याद रखनी है। महावीर की पत्नी का नाम यशोदा था। और इनका जो जो जमा जमाली, जो इनका पहला शिष्य बना था जमाली, इनका प्रथम शिष्य का नाम क्या था? जमाली। वहीं पर उनका गौतम बुद्ध का जो प्रथम शिष्य का नाम था वो था आपका आनंद था, इनका प्रथम शिष्य का नाम। और हम देखते हैं ऋषभ देव की जो तुलना की गई है बैल से की गई है, और जो चौबीसवें तीर्थकार है महावीर, इनकी तुलना की गई है सिंह से, और पार्श्वनाथ की तुलना की गई है सांप से की गई है, और अरिष्टनेमी ये बाईसवें तीर्थकार हैं, इनकी तुलना की गई है शंख से, और अजीतनाथ दूसरे तीर्थकार है, इनकी तुलना की गई है हाथी से। ना हम बात करते हैं बेसिकली मेन मेन चीज़ों की बात करेंगे। जो महावीर स्वामी ने तीस वर्ष की उम्र में इन्होंने अपने घर को त्याग दिया था और बारह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसके विपरीत जो गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति लगभग छः वर्ष के प्राप्ति हो गई थी। अब हम बात करते हैं मेन मेन चीज़ों की ओर बात करेंगे। जैन धर्म में पांच चीज़ों के बारे में बताया गया है। अहिंसा यानी कि हिंसा नहीं करना है, सत्य बोलना है, ब्रह्मचार्य के रूप में रहना है, और पांच चीज़ों के बारे में पांच शिक्षाएं दिया है बेसिकली इन्होंने जैन धर्म ने। इन्होंने पहला शिक्षा बताया है कि संसार दुखमय है, मुक्ति के लिए त्रिरत्न का मार्ग अपनाया यानी कि मुक्ति चाहना है, और आत्मा एक है, मोक्ष की प्राप्ति पर ये लोग विश्वास करते थे, और पुनर्जन्म पर भी ये लोग जो जैन धर्म है ये विश्वास करते थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार थे। और ये आपको याद रखना है बेसिक बेसिक सी चीज़ें। आगे मैं आपको स्क्रॉल करता हूँ, मेन मेन चीज़ों पर हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे जो आपके एग्जाम में आएगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। चंद्रगुप्त के शासनकाल में पाटलिपुत्र में प्रथम जैन सम्मेलन का आयोजित किया गया था। आपको ये याद रखना है कि जैन सम्मेलन जो प्रथम जैन सम्मेलन चंद्रगुप्त के शासनकाल में हुआ था जो कि पाटलिपुत्र में है, और आपको दूसरा जैन सम्मेलन वल्लभी में हुआ था। आपको पता है कि जो बौद्ध सम्मेलन है वो चार हुए थे। प्रथम हुए थे आपके आजात शत्रु के समय में राजगृह में, दूसरे हुए थे आपके कालाशोक के समय में, तीसरे हुए थे आपके सम्राट अशोक के समय में, और चौथे हुए थे आपके कनिष्क के समय में। वैसे ही जो प्रथम जैन सम्मेलन चंद्रगुप्त मौर्य के सम्राट के शासनकाल में हुआ था। अशोक के समय बराबरी बराबर पहाड़ी की गुफाओं में सुदामा की गुफा तथा कर्ण चौपड़ नामक गुफा सर्वप्रसिद्ध थी। ये आपको याद रखना है। अशोक के समय दो गुफाओं का नाम याद कर ले, एक सुदामा की गुफा, कर्ण चौपड़ नाम की गुफा सबसे प्रसिद्ध थी। और आपको ये याद रखना है कि बाहुबली प्रथम जैन जो ऋषभ देव है जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार, इनके पुत्र का नाम क्या था? बाहुबली प्रथम इनके तीर्थ का, इनके तीर्थ पुत्र का नाम था। और जो आपको याद रखना है कि जैन धर्म में जो चंद्रगुप्त मौर्य है अपने अंतिम दिनों में कर्नाटक राज्य के श्रवण बेलगोला में चले गए थे, वहीं पर उन्होंने अपना प्राण त्याग दिया था। कर्नाटक में ये आपको याद रखना है कि बारह वर्ष के अंतराल पर कर्नाटक राज्य में श्रवण बेलगोला में एक, एक उत्सव आयोजित किया जाता है। आपको कुछ बेसिक बेसिक सी चीज़ें याद करनी होगी। यहाँ पे कई बार एग्जाम में पूछ देता है कि समुद्रगुप्त के कवि का क्या नाम था? हरिसेन था। चंद्रगुप्त मौर्य के विद्वान ये कवि का नाम था कौटिल्य यानी कि चाणक्य। कनिष्क के कवि का नाम था अश्वघोष। कनिष्क के कवि का नाम नागार्जुन भी था। आपको हर्षवर्धन के कवि का नाम याद रखना है बाणभट्ट। और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के कवि का नाम था कालिदास। और पृथ्वीराज चौहान के कवि का नाम था चदम्बर चदम्बर दाई। आपको मौर्य वंश पे आते चलिए मौर्य वंश की ओर मूव करते हैं। मौर्य वंश सबसे महत्वपूर्ण वंशों में इसको नाम माना जाता है। मौर्य वंश से जो पहले है, मौर्य वंश के बारे में आपको पहले पता होना चाहिए। यहाँ पे मगध सोलह महान जनपद थे। इसमें जो सर्वप्रथम जो सबसे शक्तिशाली जनपद था वो मगध था। मगध का जो मगध में मगध सबसे शक्तिशाली जनपद क्यों माना जाता है? क्योंकि इसके कुछ पीछे कारण है। एक आर्थिक कारण है, राजनीतिक कारण है, भौगोलिक कारण है। इतना डीप में आपसे एग्जाम्स में नहीं पूछेगा। इसका जो मगध वंश का सबसे पहला जो वंश था ये हर्यक वंश था और इसके जो सर्वप्रथम शासक थे बिंबिसार थे। चलिए थोड़ा हम पहले की बातें जान लेते हैं, तभी आपको कहीं ना कहीं मौर्य वंश ये समझ में आएगा। इससे दूसरा जो वंश है शिशुनाग वंश है। शिशुनाग वंश का पहला शासक है, संस्थापक है, इसका शिशुनाग ही इनका प्रथम संस्थापक है। और थर्ड जो वंश आता है नंद वंश आता है। नंद वंश के जो संस्थापक है महापद्मानंद है और इसके जो अंतिम शासक है वो धनानंद है। इन्हीं को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। आपको ये याद रखना है मौर्य वंश सम्राट अशोक, मौर्य वंश की इस राजवंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य की ने की थी। और आपको मौर्य वंश के विषय में हमें पता कहाँ से चलता है? मुद्रा राक्षस से पता चलता है, जिसकी रचना विशाखा दत्त ने की थी। ये आपको याद रखना है। और धुंडीराज ने मुद्रा मुद्रा राक्षस पर टीका लिखा था। और ये आपको याद रखना है कि विलियम जोन्स एक पहले विद्वान थे जिन्होंने सेंट्रोकोटस की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य के से की थी। सेंट्रोकोटर्स बोला गया था चंद्रगुप्त मौर्य को। एरियन तथा प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त मौर्य को एंट्रोकोटर्स बोला गया, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य को सेंट्रोकोटर्स और एंट्रोकोटर्स नाम से पुकारा जाता था। आपको याद रखना है कि प्रथम उपाधियाँ, ये आपको याद रखना है कि बिंदुसार को अमित्र घात की उपाधि दी गई थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र का नाम बिंदुसार था। अशोक को प्रियदर्शी की उपाधि दी गई थी, देवना प्रिय यानी कि इसो देवना प्रिय यानी कि देवताओं का प्रिय प्रियदर्शी की उपाधि दी गई थी। समुद्रगुप्त को नेपोलियन की उपाधि दी गई थी। चंद्रगुप्त प्रथम को महा महाराजिधार महाराजी राजाधिराज की उपाधि दी गई थी। चंद्रगुप्त दो को विक्रमादित्य की उपाधि दी गई थी और कनिष्क को देवपुत्र की उपाधि दी गई थी। आपको ये इंपॉर्टेंट कुछ याद रखना है। अब हम बात करते हैं कि अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। अब आप चलिए नीचे आ जाइए। आपको मैंने बताया कि हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार थे, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे। अच्छा, मौर्य वंश के जो अंतिम शासक थे ये आपके थे बृहदत्त थे। इनकी जो इनकी जो पुष्यमित्र शुंग ने, जो कि शुंग वंश जो थे ये बेसिकली ब्राह्मण वंश थे, तो आपको ये भी याद रखना है। सातवाहन वंश के प्रथम शासक सिमुक थे, गुप्त वंश के प्रथम शासक श्रीगुप्त थे। लेकिन जैसे ही आपको वास्तविक शासक पूछ दे गुप्त वंश का, तो आपको श्रीगुप्त नहीं डालना है, तब आपको चंद्रगुप्त प्रथम डालना है। वर्धन वंश के प्रथम शासक कौन थे? पुष्यभूत थे, आपको नीचे याद रखना। चलिए अब हम स्क्रॉल करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत में विजय प्राप्त की थी। बेसिकली चंद्रगुप्त मौर्य ऐसा प्रथम सम्राट था मौर्य वंश का जिन्होंने सबसे ज़्यादा अपने साम्राज्य का विस्तार किया। जैन एवं तमिल में चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिण विजय की पुष्टि करते हैं। और अशोक के अभिलेखों में सर्वत्र उसे देवना प्रिय, देवताओं का प्रिय कहा जाता है। प्रियदर्शी के नाम से अशोक को पुकारा जाता है। अशोक सर्वाधिक प्रसिद्ध शासकों में से मौर्य वंश में एक थे। दशरथ भी अशोक की तरह देवनाप्रिय की उपाधि धारण करता था। बेसिकली जो अशोक के जो पुत्र थे, अशोक के पुत्र का नाम महेंद्र था, कुणाल थे और इनकी पुत्री थी संघमित्रा, तिवल और चारुमती, इनकी पुत्री थी अशोक के। अशोक के अभिलेखों में रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख मिला है। अब आइए मेन मेन की ओर बात करते हैं। सारनाथ स्तंभ का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था, ये आपको याद रखना है, जो कि आपके उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। बौद्ध धर्म ग्रहण करने के उपरांत अशोक ने आखिर तथा विहार की यात्राएं रोक दी थी। उनके स्थान पर धर्म यात्राएं प्रारंभ की थी। उन्होंने धर्म की यात्राएं प्रारंभ की थी। किसने? सम्राट अशोक ने। अब बात करते हैं कालसी, गिरनार और मेरठ के अभिलेख ब्राह्मी लिपि में है, ये आपको याद करना है। छोटे मोटे चीज़ें हैं, ज़्यादा हार्ड चीज़ नहीं है, आप देखते रहिए, आपको याद हो जाएगा। अशोक के अधिकांश अभिलेख प्राकृतिक भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में थे। अशोक के जो अभिलेख थे कौन से भाषा में थे? ब्राह्मी लिपि में थे। और इनको, और बेसिकली यहाँ पे कुछ ही अभिलेख थे जो दो भाषाओं में, जो दो अभिलेख थे, शाहबाजगढ़ी और मानसेनरा, ये आपकी खरोष्टी लिपि में थे। लेकिन आपके एग्जाम्स में यही पूछा जाएगा जो अशोक के जो अभिलेख थे वो ब्राह्मी और प्राकृतिक लिपि में थे। आपको मेन मेन चीज़ याद करना है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट स्क्रॉल करते हैं। जेम्स प्रिंसेप, जिसको ब्राह्मी लिपि का अभिलेखों को पढ़ने का श्रेय जाता है। जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि का खोज सन 1838 में किया था, यानी कि 1830 के दशक में। प्राचीन भारत में खरोष्टी लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी। अशोक ने बुद्ध की जन्मभूमि होने के कारण लुम्बिनी ग्राम का धार्मिक माफ कर दिया था। अशोक के तेरहवें अभिलेख में कलिंग के युद्ध के बारे में बताया जाता है। तेरहवें शिलालेख में कलिंग का जो युद्ध हुआ था, अशोक ने कलिंग को जीत लिया था। अशोक ऐसा शासक था और दूसरे शासक थे महापद्मानंद, इन दोनों ने ही कलिंग को जीत रखा था। और आपको याद करना है सिंपली। नीचे आते जाइए, मेगस्थनीज के बारे में देख लीजिए थोड़ा। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यसभा में भेजा गया, जो कि यूनानी राजदूत था। और मेगस्थनीज और सेल्यूकस निकेटर, सेल्यूकस निकेटर का यूनानी राजदूत कौन था? मेगस्थनीज। जो सेल्यूकस निकेटर था, इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ युद्ध किया था और जिसमें सेल्यूकस निकेटर की हार हो गई थी। ये भी आपको याद रखना है। चलिए हम नेक्स्ट पेज की ओर मूव करते हैं। ये एग्जाम में आ जाता है बलि क्या है। बलि एक राजस्व टैक्स है। इनकम आज के जैसे ज़माने में टैक्स लिया जाता है, वैसे प्राचीन काल में बलि नामक टैक्स प्रथा थी। याद करना है थोड़ा बहुत मेन मेन चीज़ देखते हैं हम। मौर्य नगरों में प्रशासन नगर पालिकाओं द्वारा चलाया जाता था। किसके द्वारा चलाया जाता था? नगर पालिकाओं द्वारा। यूनानी लेखकों में बिंदुसार को अमित्र अमित्रोकेडीज कहा गया, यानी कि आपको मैंने बताया था बिंदुसार एक जो शासक है चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र है, इनको अमित्रा केडीज के नाम से भी पुकारा जाता है। यानी अमित्रा केडीज का मतलब होता है शत्रुओं को नाश करने वाला शासक बिंदुसार को कहा जाता है। आपको मैंने बताया पुष्पमित्र शुंग जो कि मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहदत्त की हत्या करके पुष्पमित्र शुंग ने इस वंश को क्या कर दिया था, खत्म कर दिया था मौर्य वंश को। अब बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील की खुदवाई खुदाई कराई थी चंद्रगुप्त मौर्य वंश ने। अब ये आपको याद करना है कुछ जो मंदिरों का नाम है ये एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। जो पुरी का जगन्नाथ मंदिर है ये आपका, इसके निर्माणकर्ता कौन थे? अनव-, अनंत वर्मन, जो कि पुरी कहाँ है अभी? उड़ीसा में आपका मंदिर है जगन्नाथ मंदिर। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने निर्माण कराया था? नरसिंह देव ने करवाया था। कंदारिया महादेव का मंदिर ये आपके मध्य प्रदेश में, इनका निर्माण किसने कराया था? धंगदेव ने कराया था। कैलाश मंदिर जो कि आपके महाराष्ट्र में है। एलोरा की गुफाएं में पांच मंदिरों का वर्णन है जिसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने कराया था। एलिफेंटा की गुफाएं राष्ट्रकूटों ने करवाया था। कैलाश मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन ने करवाया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत याद कर लीजिए। अब बात करते हैं हम गुप्त वंश की ओर आते हैं। बेसिकली गुप्त वंश के प्रथम शासक कौन थे? ये आपके गुप्त वंश के प्रथम शासक थे आपके श्री गुप्त। ये आपको याद रखना होगा। गुप्त वंश 275 ईस्वी से 550 ईस्वी तक एक बहुत ही बड़ा शासनकाल चला। मौर्य वंश के बाद सबसे महत्वपूर्ण शासकों में शुमार गुप्त वंश था। इस वंश की स्थापना 275 ईस्वी में महाराज श्री गुप्त ने की गई थी। और गुप्त वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक आपसे मैं पूछा जाए तो चंद्रगुप्त प्रथम बोला जाएगा। अच्छा, गुप्त वंश श्री गुप्त के बाद जो इसका प्रथम शासन था, गुप्त श्री गुप्त के बाद जो श्री गुप्त का पुत्र था घटोत्कच था, महाराज की उपाधि धारण की थी। लेकिन आपसे पूछा जाएगा चंद्रगुप्त वन ने किसकी उपाधि धारण की थी? महाराजा धीराज की उपाधि चंद्रगुप्त वन ने धारण की थी। लेकिन आपसे महाराज की उपाधि पूछा जाए तो घटोत्कच ने महाराज की उपाधि धारण की थी। तो चलिए अब हम नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। वाकाटक शासन में चार अश्वमेघ वर्णों का, अश्वमेघ यज्ञों का वर्णन किया गया। अश्वमेघ यज्ञ क्या होता है? यह राज्य विस्तार नामक यज्ञ होता है जिसमें राजा अपने घोड़े को छोड़ देता है और जिस राज्य में वह घोड़ा जाता है वह राज्य उस, उस राजा का हो जाता है। ये आपको एग्जाम में याद रखना होगा कि जो समुद्र चंद्रगुप्त प्रथम के बाद जो शासक थे समुद्रगुप्त थे, जिसे नेपोलियन कहा जाता है। भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? जो समुद्रगुप्त, और इनका शासन चला था 319 से 335 ईस्वी पूर्व। और आपको यहाँ कहा जाता है कि इतिहासकार विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना early history of the India में नेपोलियन, भारतीय नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा। तो आपको ये एग्जाम में पूछा जाता है कि नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को, ये तो सभी को पता है, लेकिन इसकी रचना किसने की थी? विसेंट स्मिथ ने, ये काफ़ी कम लोगों को पता होता है। आपको एक ऐसे याद करने का एक ट्रिक बताता हूँ, विसेंट स्मिथ आप कैसे याद कर सकते हो? आपको पता होगा कि एक स्मिथ नाम के खिलाड़ी है जो कि ऑस्ट्रेलिया के एक महत्वपूर्ण टेस्ट क्रिकेटरों में से एक है, स्टीवन स्मिथ। उसके नाम पर आप लोग विसेंट स्मिथ को याद कर सकते हैं, जिन्होंने भारतीय नेपोलियन की संज्ञा जिसे दी जाती है।
ये एग्जाम में आता है कि समुद्रगुप्त के बारे में कौन से इतिहास, जो इलाहाबाद में एक अशोक स्तंभ में अभिलेख है, इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख, ये किस शासक के बारे में बताया जाता है? इसमें समुद्रगुप्त के बारे में इसमें सूचना मिलती है। आपको ये एग्जाम में याद करना है। हरिसेन कौन थे? हरिसेन इनके कवि थे, इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी, ये आपको याद रखना है। हरिसेन ने किसकी रचना की थी? प्रयाग प्रशस्ति की। चंद्रगुप्त द्वितीय को, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय को, अच्छा समुद्रगुप्त के बाद जो महत्वपूर्ण शासक कौन आते हैं? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा जाता है विक्रमादित्य की उपाधि, लेकिन चंद्रगुप्त वन को महाराजाधिराज की उपाधि कहा जाता है। और चंद्रगुप्त द्वितीय ने सर्वप्रथम शक राजाओं को हराया था। शक राजाओं को हराने के बाद ही इन्हें शक विजेता की भी उपाधि दी गई। गुप्त वंश के जो शासक शक विजेता की उपाधि किसे दी गई थी? चंद्रगुप्त द्वितीय को। और पश्चिम भारत के अंतिम शासक रुद्र सिंह थ्री को भी इन्होंने को चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य ने पांचवी शताब्दी में परास्त कर दिया था, इसीलिए इनको शक विजेता कहा जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय को। और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की एक अन्य उपाधि सकारी भी है, इन्हें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी पुकारा जाता है। और चंद्रगुप्त द्वितीय ने सबसे पहले चांदी के सिक्के चलाए थे, ये आपको याद रखना है। इसी उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के चलाने में सबसे पहले विक्रमादित्य यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम आता है। हूणों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त शासन में हुआ। स्कंदगुप्त के हाथों में बुरी तरह परास्त हुए थे। ये आपको याद रखना है कि हूणों का जो शासन हुआ था ये सबसे ज़्यादा इसमें परास्त कौन हो गए थे? चंद्रगुप्त दो इसमें परास्त हो यानी कि हार गए थे। गुप्त काल में गुजरात, बंगाल, दक्कन एवं तमिलनाडु में जी वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध थे। ये आपको याद रखना है कि जो सबसे ज़्यादा फेमस व्यापार क्या होता था गुप्त काल में? वस्त्र का व्यापार काफ़ी ज़्यादा इसमें फेमस था। चरक के बारे में याद कर लीजिए, मैंने अभी पहले बताया था आपको, चरक राजवैद्य थे जो कि गुप्त काल में थे। चरक कौन से वैद्य थे? चरण संहिता राज्य वैद्य थे चरक। भास्कराचार्य प्रख्यात खगोल एवं गणितज्ञ थे। भास्कराचार्य कौन थे? गणितज्ञ थे, मैथमेटिशियन थे भास्कराचार्य। और गुप्त काल में जो सोने की मुद्रा थी इसे दीनार बोला जाता था। क्या बोला जाता था इन्हें? दीनार नाम से इन्हें पुकारा जाता था। आपको ये भी याद रखना है। आपको देखते चलिए आगे, अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे। गुप्त वंश की जो तिथि है, शुरुआत की तिथि 319 ईस्वी पूर्व है। ऐसा वंश कौन सा वंश है जिन्होंने सबसे ज़्यादा दान दिया है मंदिरों में? वह थे ब्राह्मण, ब्राह्मणों और मंदिरों में सबसे अधिक दान गुप्त वंश ने दिया था। गुप्त वंश को स्वर्ण युग कहा जाता है, ये आपको पता होगा क्योंकि इसी काल में ज़्यादातर सोने के सिक्के चलाए गए थे। प्रथम शासक इसके श्रीगुप्त थे। तीसरी शताब्दी में लोहे के यंत्रों का उपयोग गुप्त काल में किया गया था। अब ये भी पूछता है कि शतरंज का खेल कौन से काल से आया है, तो शतरंज का खेल गुप्त काल से ही प्रारंभ हुआ है। तोड़न मार भारत दूसरे हूण आक्रमण का नेता था, ये इंपॉर्टेंट नहीं है।
अच्छा, ये कुछ गुफाएं याद के लिए एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा आते हैं, ये गुफाओं को आप लोग याद कीजिए। मैं बता देता हूँ कैसे आपको याद होगा। देखिए, देखिए अजंता की जो गुफाएं है ये आपके महाराष्ट्र में है। अजंता की गुफाएं कहाँ है? महाराष्ट्र में है। शांति निकेतन की जो गुफा है, शांति कहाँ होता है? बंगाल में शांति होता है ज़्यादातर, तो ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है। एलिफेंटा आपको मुंबई में याद रखना है। महाबलीपुरम आपको तमिलनाडु में याद रखना है, क्योंकि तमिलनाडु देखो साउथ वाला नाम लग रहा है, महाबलीपुरम ये आपका तमिलनाडु में इनका गुफा है और मंदिर है। सांची का स्तूप ये तो आपको पता ही होगा, मध्य प्रदेश के रायसेन में है, जिनका निर्माण सम्राट अशोक ने कराया था। लिंगराज टेम्पल है आपका भुवनेश्वर में है, ये तो सभी को याद है। सूर्य मंदिर कोणार्क में है, ये भी याद है सभी को। दक्षिणेश्वर काली मंदिर, काली मंदिर ज़्यादातर कोलकाता में ही रहता है, तो काली मंदिर से आप याद कर सकते हो, काली से कोलकाता। सोमनाथ मंदिर गुजरात के सौराष्ट्र में है, ये आपको याद होगा। कैलाश मंदिर महाराष्ट्र में है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर नासिक में है, महाराष्ट्र में। महाबलेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दिलवाड़ा मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है। ब्रह्मा मंदिर पुष्कर में है। रामेश्वर मंदिर तमिलनाडु में, मीनाक्षी मंदिर मदुरई तमिलनाडु में है। बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर तमिलनाडु में है। नटराज मंदिर तमिलनाडु में है। वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। जगन्नाथ मंदिर पुरी उड़ीसा में है। वैष्णो मंदिर छतरपुर कश्मीर में है। खजुराहो मंदिर वेरी इंपॉर्टेंट है, छतरपुर के मध्य प्रदेश में, जिनका निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था, खजुराहो मंदिर का निर्माण। अब हम अब हम मूव करते हैं अब हम मूव करते हैं हर्षवर्धन की ओर। आपका ये प्राचीन इतिहास का अंतिम पार्ट होगा। इसके बाद हम लोग मिडिवल हिस्ट्री नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे। इसके अभी तक हमने कवर अप कर लिया, आपको मैं एक बार लाइन बाय लाइन दो मिनट में रिवीजन करवा देता हूँ। अभी तक हमने कवर किया, अभी फर्स्ट हमने कवर किया सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में जाना, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था, प्राचीन युग की सभ्यता थी। और दूसरा अभी तक हमने जाना वैदिक सभ्यता ऋग्वेद के बारे में जाना। फिर थर्ड नंबर पे हमने जाना गौतम बुद्ध के बारे में जाना, जो कि जिन्हें एशिया ऑफ लाइट कहा जाता है, जिनकी रचना की थी एडवर्ड अर्नाल्ड ने की थी, जो कि लंदन में की थी 1879 में। जैन धर्म के बारे में हमने पढ़ा, महावीर स्वामी के बारे में पढ़ा, इनकी शिक्षाएं के बारे में पढ़ा, इनके तीर्थकर के बारे में पढ़ा। फिर हमने मगध, फिर Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty, Nanda dynasty, फिर हमने मौर्य वंश के बारे में पढ़ा, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा, और फिर बिंदुसार के बारे में पढ़ा, फिर सम्राट अशोक की उपलब्धियां पढ़ा, फिर कलिंग युद्ध के बारे में हमने अभी तक पढ़ चुके हैं। और इसके बाद हम लोगों ने गुप्त वंश के शासक पढ़ा। गुप्त वंश के शासक जो श्रीगुप्त थे, चंद्रगुप्त प्रथम थे, समुद्रगुप्त थे, समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त टू थे। फिर उसके बाद हमारे अच्छा ये भी याद रखिए जो कुमार गुप्त थे, इन्हीं के समय में नालंदा विश्वविद्यालय का गठन हुआ था। और कुमार गुप्त आपके चंद्रगुप्त दो के शासन, चंद्रगुप्त दो के बेटे थे। और फाहियान, ये भी आप लोग को याद रखना है कि फाहियान चंद्रगुप्त टू के समय में भारत आया था। और यही मेहरौली का जो लौह स्तंभ है, मेहरौली का जो लौह स्तंभ है, ये चंद्रगुप्त टू के समय में ही निर्माण शुरू हुआ था। लौह स्तंभ आपको पता है, ऐसा लौह स्तंभ जो कि दिल्ली के मेहरौली में मेहरौली में स्थित है, जो आज तक उस पर जंग नहीं लगा चुका है। और परम भागवत की उपाधि भी नहीं दी गई थी। कालिदास चंद्रगुप्त दो के दरबार में रहते थे। ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट चंद्रगुप्त दो से और समुद्रगुप्त से आपको रट लेने हैं, जो कि गुप्त वंश में सबसे इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद हम लोग अब पढ़ते हैं गुप्त वंश के बाद हम लोग का काम है वर्धन वंश यानी कि हर्षवर्धन वंश के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। बेसिकली हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थापित की थी। हर्ष के समय प्रति पाँचवें वर्ष में संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयोजन किया जाता था, जिसे महामोक्ष परिषद कहा जाता है। ह्वेनसांग स्वयं छठे समारोह में उपस्थित थे। ह्वेनसांग चीनी यात्री थे। कौन से यात्री थे? चीनी यात्री। छह सौ तिहत्तर ईस्वी में ह्वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय गए, जिस समय वहाँ के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। भारत का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा विश्वविद्यालय? नालंदा विश्वविद्यालय। तो आपको बेसिकली हर्यक वंश के बारे में मैं बताइए तो इस बुक में कम दिया गया है, मैं अपने आपको मैं बता देता हूँ हर्यक वंश के बारे में। हर्यक वंश जो कि इसके बारे में आपको बाणभट्ट के हर्षचरित्र के बारे में हर्यक वंश के बारे में बताया जाता है। इसके संस्थापक पुष्यभूत थे, इसके संस्थापक पुष्यभूति थे और इनकी राजधानी भानेश्वर थी। इनकी राजधानी क्या थी? भानेश्वर, जो कि थानेश्वर कह सकते हो आपको। थानेश्वर से इन्होंने कन्नौज इन्होंने अपने राजधानी को लाया था। प्रमुख शासक इसके प्रभाकवर्धन थे। हर्षवर्धन के पिता प्रभाकवर्धन थे। राज्यश्री हर्षवर्धन की बहन थी। राज्यश्री का विवाह कन्नौज के मारवाड़ी राजा से हुआ था। और हर्षवर्धन के बारे में जान लो, हर्षवर्धन 606 एडी में राजा बना, 606 ईसा पूर्व राजा बना। उन्हें शिलादित्य के नाम से जाना जाता है। हर्ष हर्षवर्धन को कौन से राजा के नाम से जाना जाता है? शिलादित्य के नाम से इन्हें जाना जाता है। और हर्ष ने शशांक शासक को पराजित किया, उसने अपनी बहन को कैद से छुड़ा लिया था और कन्नौज में अपनी राजधानी बनाया। तो ये एग्जाम में पूछता है कि थानेश्वर से कन्नौज राजधानी किस शासक ने की थी? हर्षवर्धन ने की थी। और उसकी बहन को कैद कर लिया गया था और उन्होंने क्या कर लिया था? अपनी राजधानी को कन्नौज बना लिया था। हर्षवर्धन के पिता का नाम आपको याद ही है, प्रभाकवर्धन। राज्यश्री का जो और माकवा के शासक देवगुप्त ने गृह ग्रीवा की हत्या कर दी थी। राज्यवर्धन ने देवगुप्त की हत्या कर दी थी और शशांक ने धोखे से राज्यवर्धन की हत्या कर दी थी। यानी कि जो शशांक शासक है उन्होंने राज्य हर्षवर्धन के पिता को किसने मारा था? शशांक ने मारा था। और उसी का बदला किसने लिया? हर्षवर्धन ने लिया। और उन्होंने हर्ष ने शशांक को पराजित करके और राजधानी कन्नौज बना दी। ये आपको याद रखना होगा। और कुछ बेसिक बेसिक सी बातें हैं। हवेन सांग हर्ष के समय में आया था और हवेन सांग मैंने अभी बताया आपको कौन था, वो चीनी यात्री था। और प्रियदर्शिका नागानंद रत्नावली नाटक की रचना इन्होंने ही की थी। हर्ष भारत का अंतिम हिंदू शासक था। ये आपको याद रखना है कि इसके बाद आपको मिडिवल हिस्ट्री में आपका मुस्लिम शासक का आ जाता है, यानी कि आपको मुस्लिम जो शासक है भारत में मोहम्मद बिन कासिम कासिम इसका जनक माना जाता है, जो कि सर्वप्रथम भारत में 712 एडी में आया था ये। तो ये माना जाता है कि हर्षचरित भारत का अंतिम हिंदू शासक था। इसके बाद आपको याद रखना है जगन्नाथ मंदिर, लिंगराज टेम्पल, ये सब मैंने आपको बता दिया। पल्लव वंश के बारे में आपको याद कर लीजिए थोड़ा। इनके संस्थापक का नाम सिम्हा विष्णु थे और इनके महान शासक थे नरसिम्हावरम। चोल वंश के बारे में आपको विजयलया इसका प्रथम संस्थापक था, राजधानी तंजोर थी। तो बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं। हर्षवर्धन के बारे में जान लीजिए बस। ह्वेन सांग इनके चीनी यात्री थे, इनके पिता का नाम महा इनके पिता का नाम प्रभाकवर्धन था और इन्होंने थानेश्वर से कन्नौज किया था, राजधानी को चेंज किया था। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग मिडिवियल हिस्ट्री पर। हम आने से पहले जो लास्ट हेडिंग है हमारा राजपूत काल की ओर मूव करते हैं। This is our last heading. इसके बाद हम लोग नेक्स्ट मूव करेंगे, हम लोग मिडिवियल हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो राजपूत काल का प्रथम शासक कौन था? आपको गुर्जर प्रतिहार, जो कि प्रथम शासक के नाम से राजपूत काल में इनका प्रथम शासक का वंश किसे बोला जाता है? नागभट प्रथम, यानी कि गुर्जर प्रतिहार को। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना 736 ईस्वी में दंती दुर्ग ने की थी और दंती दुर्ग के संबंध में उज्जैनी में उसने हिरण्यगर्भ यज्ञ करवाया था। राष्ट्रकूट राजा अश्वमोघ, अमोघ वर्ष वन का जन्म 800 ईस्वी में नर्मदा नदी के किनारे हुआ था। आपको बेसिक बेसिक सी चीज़ें मैं बता देता हूँ। गुर्जर प्रतिहार इनके प्रथम संस्थापक थे। इनकी राजधानी का नाम उज्जैन था। इनका विस्तार गुजरात से राजस्थान में इन्होंने अपना विस्तार कराया और मिहिर भोज इस वंश का प्रतापी शासक माना जाता है। और अंतिम शासक इस वंश का कौन माना जाता है? यशपाल। नालंदा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी के अधीन तुर्क मुसलमान ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में नष्ट कर दिया गया था। तुर्क मुसलमान द्वारा बख्तियार खिलजी के अधीन उन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया। नालंदा विश्वविद्यालय को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है। विक्रमशिला ने, अब बात करते हैं विक्रमशिला के बारे में। विक्रमशिला के प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल द्वारा की गई थी। मध्य प्रदेश में छतरपुर जिले में खजुराहो ने चंदेल राजाओं ने इस मंदिरों का निर्माण कराया था। खजुराहो के मंदिर में कंदारिया महादेव का मंदिर सर्वोत्तम है, जिसको यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। और कौन-कौन से हैं? खजुराहो का मंदिर, भीमबेटका का मंदिर और सांची का स्तूप, जो कि मध्य प्रदेश में है, जो कि यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। कुछ बेसिक से चीज़ें हैं। इसके बाद आप लोग का ये हेडिंग खत्म होके आप लोग का जो आएगा नेक्स्ट हेडिंग कौन सा आएगा, वो आएगा हमारा मिडिवियल हिस्ट्री आएगा। तो चलिए this is our last heading और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग ये मंदिर देख लीजिए, विष्णु मंदिर कहाँ है, तिंगावा, शिव मंदिर कहाँ है, भूमड़ा। और इसके बाद अजंता की गुफाएं के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे, स्टार्ट करेंगे, हम लोग स्टार्ट करेंगे मिडिवल हिस्ट्री। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।